तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो एक काइंड ऑफ कॉमेडी से ही खबर है जो है मुंबई से। तो दोस्तों, मुंबई के अंदर आप लोगों ने मीम्स देखे होंगे, आप लोगों ने कई सारे पोस्ट देखे होंगे मुंबई के गोखले ब्रिज और उससे कनेक्ट होने वाले बर्फी वाला Flyover से रिलेटेड, जहां पर जो हमारे डेंजरस इंजीनियर्स है उनके द्वारा ये एक काइंड ऑफ Flyover बनाया गया था मुंबई में, जहां पर दो ब्रिजेस के बीच के अंदर कनेक्शन में तकरीबन एक मीटर भर का गैप रह गया था और कंस्ट्रक्शन के बाद में पता चला गैप इतना बड़ा बच गया है। तो उसके बाद में बहुत जुगाड़ चल रहे थे इस ब्रिज को जो है कवर अप करने के लिए। तो फाइनली हाइड्रोलिक जैक्स का इस्तेमाल करते हुए ब्रिज को उठाया गया, जुगाड़ किया गया और ब्रिज को जो है फाइनली कंप्लीट कर लिया गया था। अब ऑब्वियसली अब ब्रिज खुलना है तो कोई ना कोई बड़ा आदमी आके रिबन वगैरह काटेगा, लेकिन यहाँ पर हो ये गया कि लोगों ने खुद से ही ब्रिज कंप्लीट है देखते हुए किसी ने तो जो ब्रिज के बैरिकेड्स है उनको हटाकर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और ब्रिज पूरी तरीके से यूज होना शुरू हो गया, जिसके कुछ समय बाद में अचानक से ट्रैफिक पुलिस ने इस चीज को ऑब्जर्व किया और ब्रिज को फिर से बंद कर दिया गया, एक कंप्लीटेड ब्रिज को फिर से बंद कर दिया गया और उसके बाद में फोर्थ जुलाई को इसका इनॉग्रेशन अच्छे से होने वाला है। तो ये एक चीज यहाँ पर की गई है। हमारे देश के अंदर होते रहता है, प्रोजेक्ट कंप्लीट है लेकिन फिर भी लंबे समय तक ओपन अप किया नहीं जाता। तो ये एक फनी चीज हुई थी मुंबई में। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है हमारे एयर इंडिया से रिलेटेड, जो साउथ एशिया का largest flying training organisation F T O Amravati Maharashtra के अंदर शुरू करने वाली है। तो दोस्तों आप जानते हो कि देश के अंदर पायलट्स को बनाना या फिर काइंड ऑफ पायलट एजुकेशन लेना बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, तकरीबन एक सवा करोड़ रुपए खर्च हो जाता है। एट द सेम टाइम जो एविएशन इंडस्ट्री है भारत की वो बहुत ही ज्यादा तेजी से ग्रो हो रही है। अब ऐसा पहले एयर इंडिया अकेला ऐसे कोई कंपनी नहीं है जो अपनी फ्लाइट ट्रेनिंग स्कूल चला रहा है, कई कंपनी चलाती है। यहाँ पे उनको डबल फायदा होता है। ऑब्वियसली स्टूडेंट्स को काइंड ऑफ कम पैसे में चीज करने मिलती है, लेकिन फिर वो बॉन्डेड हो जाते हैं लंबे समय तक उस एयरलाइन के साथ में काम करने के लिए बिलो एवरेज प्राइसेस के साथ या सैलरीज के साथ। लेकिन जैसा भी ये कंडीशन है, एक फ्लाइंग ट्रेनिंग अकेडमी अमरावती में शुरू होने वाला है। जो अमरावती एयरपोर्ट रनवे है इसको रिसेंटली एक्सटेंड किया गया था महाराष्ट्र एयरपोर्ट डेवलपमेंट कंपनी के द्वारा, और इसके वजह से यहाँ पर के स्टूडेंट्स को और ऑब्वियसली देश भर के स्टूडेंट्स को मौका मिलेगा फ्लाइंग सीखने के लिए और एयर इंडिया इसे फैसिलिटेट करेगी। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वह चेन्नई से, जहाँ पर जो सेकेंड एयरपोर्ट परुंदर के पास में प्रपोज किया गया है उसकी साइट क्लियरेंस प्रोबेबली इस महीने के अंत तक मिल जाएगी, ऐसी खबरें में मिली है। बत्तीस हजार सात सौ चार करोड़ रुपए का ये एयरपोर्ट है। परंदूर एयरपोर्ट कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है वैसे, और ये फैसिलिटी सौ मिलियन पैसेंजर्स पर एनम के हिसाब से बनाई जाने वाली है। अब देखते किस तरीके से चीजें होगी। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है गवर्नमेंट वेबसाइट्स एंड ऐप से रिलेटेड, जहां पर गवर्नमेंट काम कर रहा है एक ऐसे प्लान के ऊपर जिसकी वजह से एक्सेसिबिलिटी जो वेबसाइट्स डिजिटल एप्लीकेशन और सर्विसेज पे होती है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हो या गवर्नमेंट टू बिजनेस हो या गवर्नमेंट टू सिटीजन हो या सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के बीच हो, इसको जो है बेहतर बनाया जा सके, जहां पर लोडिंग टाइम्स को इंप्रूव करना, जो लोग के पास डिसेबिलिटीज है, पढ़ नहीं सकते या देख नहीं सकते, उनको भी ज्यादा एक्सेसिबल बन सके, इस तरीके से इन वेबसाइट्स को रीमॉडल किया जाने वाला है। अब एग्जैक्टली क्या प्लान होगा वो बाद में पता चलेगा।
अगली खबर दोस्तों जा रही है वो है बेंगलुरु से, जहाँ पर एक डिटेल मास्टर प्लान फाइनलाइज कर दिया गया है for K S R Bengaluru city railway station और एक मैसिव फेसलिफ्ट स्टेशन को मिलने वाला है हज़ार करोड़ के बजट के साथ। यहाँ पर एक प्रपोज स्काईवॉक होगा पैसेंजर रिलीफ के लिए, जो कि मेन एंट्री स्काईवॉक से लेकर केम्पेगौड़ा मेट्रो स्टेशन के बीच का कनेक्शन देगा। रेल लैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी यहाँ पे प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करेगी और बेंगलुरु के अंदर जो भी मल्टीपल क्लियरेंसेस की ज़रूरत थी यहाँ के डिवीजन वगैरह के द्वारा, उसमें से मैक्सिमम मिल गए हैं। प्लेटफॉर्म नंबर फाइव यहाँ पर मेजरली रिफर्बिश होगा और मल्टी लेवल का पार्किंग फैसिलिटी भी बनेगी 1.75 लाख पैसेंजर्स पर डे को हैंडल करने के हिसाब से। अगली खबर दोस्तों उत्तर प्रदेश से आ रही है, जहाँ पर निर्माण एक्ट 2024 अप्रूव कर दिया गया है और बेसिकली इसकी वजह से कई सारे इंडस्ट्रियल जोन्स, इन्वेस्टमेंट जोन्स बनाए जाएँगे और जो वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का सपना है यूपी का, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। बेसिकली जो नोएडा इलाका है उसके पास में ये nodal investment region for manufacturing निर्माण इस तरीके से एस्टेब्लिश किया जाएगा। एक plan industrial city and zone ये होगा जहाँ पर क्लस्टर्स होगा, लीगल पावर्स बैक्ड ये सिस्टम होगा, जहाँ पर डेवलपमेंट, ऑपरेशंस, रेगुलेशन ये सब चीज को स्टेट सपोर्ट करेगी ताकि ज्यादा से ज्यादा इंडस्ट्री आ सके। अगली खबर दोस्तों जा रही है वह National Bank of Financing Infrastructure and Development से रिलेटेड, जो कि प्लान कर रही है देश की पहली एक डेटा रिपोजिटरी बनाने के लिए जो कि infrastructure सेक्टर के लिए होगी, जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करेगा। तो बेसिकली एक काइंड ऑफ सिंगल डेटाबेस ही होगा जहाँ पर हर छोटा बड़ा प्रोजेक्ट के बारे में सब कुछ मेंशन किया जाएगा। तो जब भी कोई इन्वेस्टर आता है तो इंफ्रा को जो है वो बहुत ही ज्यादा गहराई से देखते हैं कि इन्वेस्टमेंट करनी है नहीं करनी है। इनफैक्ट दोस्तों इसी चीजों के ऊपर जो लोग रिसर्च करते हैं उनमें से एक को जो है मैंने मेरे पॉडकास्ट पे भी इन्वाइट किया है, जो प्रॉबेबली कुछ दिनों के अंदर रिलीज भी हो जाएगी। तो बेसिकली इस तरीके की इन्वेस्टमेंट्स को जो जरूरी डेटाबेस की जरूरत है, जो आज के डेट में मैनुअली कनेक्ट करना पड़ता है इन्वेस्टर्स को दिखाने के लिए, वो यहाँ पर सिंगल लोकेशन पे मिल जाया करेगा। अगली खबर दोस्तों और ये defence defence major Dassault Aviation से रिलेटेड, जिन्होंने फाइल की एक एप्लीकेशन इंडियन गवर्नमेंट के साथ में एक मेंटेनेंस, रिपेयर एंड ओवरऑल ये एमआरओ फैसिलिटी बनाने के लिए जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट यूपी के पास। तो ये सिर्फ और सिर्फ जो है रफाल को तो केटर नहीं करेगा, लेकिन साथ साथ मिराज 2000 को भी केटर करेगा और सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि इंडोनेशिया में भी जो ये जेट्स है उनको भी केटर करेगा। तो दोस्तों अगर आप जानते हो थोड़ी बहुत हिस्ट्री, तो ये रिलायंस जो अनिल अंबानी वाली रिलायंस है उसके साथ में मिलकर बनना था, बहुत लफड़े हुए, बहुत प्रॉब्लम्स हुए, फाइनली डसॉल्ट ने कुछ ना कुछ तो अभी रफाल को मेंटेनेंस के लिए इंडिया में लगेगा, सब कुछ तो फ्रांस में भेज नहीं सकते। तो यहाँ पर जो है ये फैसिलिटी फाइनली एस्टैब्लिश की जाने वाली है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है make in India initiative in railway से रिलेटेड, जहाँ पर सेंटर प्रोबेबिलिटी ये है कि एक प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम लिया आएगा सिर्फ और सिर्फ रेलवे कंपोनेंट्स के लिए जो क्रिटिकल पार्ट्स है उसके लिए। तो दोस्तों वंदे भारत और जो एलएचबी या लिंक हॉफमैन बुश कोचेस है उनके अंदर कई ऐसी चीजें हैं जो भारत के अंदर प्रोड्यूस करना जरूरी है बड़े स्केल पर। ऐसा नहीं कि प्रोड्यूस नहीं होती, लेकिन इनको स्केल करना जरूरी है, व्हील्स, ब्रेक्स, ट्रांसमिशन सिस्टम्स वगैरह इनके अंदर के कुछ पार्ट जो है वो इंपोर्ट भी करने पड़ते हैं। लेकिन यहाँ पर जो टोटल अभी करंटली इंपोर्ट बिल है वो पाँच से दस परसेंट का ही है। यहाँ पर फाइनलाइजेशन के जरिए करना ये चाहती है गवर्नमेंट कि हजार पंद्रह सौ करोड़ की पीएलआई लिया है इन कंपोनेंट्स को भारत में बनाया। प्रोबेबिलिटी ये भी है कि ये सिर्फ कंपोनेंट्स में भारत में बनाने की बात नहीं है, लेकिन एट द सेम टाइम बहुत बड़े लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग को स्केल अप करने की भी जरूरत है, उसके लिए भी ये काम में आएगा। अगली खबर दोस्तों आ रही है गांधीनगर से, जहाँ पर जो गुजरात स्टेट गवर्नमेंट इन्होंने डिसीजन लिया है अपग्रेड करने का four lane highways between Ahmedabad Sanand और अहमदाबाद मेहसाना से। तो ये जो हाईवेज है ये अभी फोर लेन है, इनको सिक्स लेन में कन्वर्ट किया जाएगा। One thousand eight sixty eight crore rupees से खर्च होंगे। अट्ठाईस किलोमीटर डिस्टेंस है अहमदाबाद सानंद के बीच का, 51 किलोमीटर डिस्टेंस है अहमदाबाद से लेकर मेहसाना तक का। टेक्निकल स्टडीज कंप्लीट वैसे ऑलरेडी हो चुकी है और इसका कंस्ट्रक्शन का काम अप्रोक्सीमेटली तीन महीने में कम हो जाएगा। दोनों हाईवे छह लेन बनने की वजह से ट्रैफिक कंजेशन से मुक्ति मिलेगी। अगली खबर दोस्तों ये कैपजेमिनी से रिलेटेड, जिन्होंने कहा कि वो इन्वेस्ट करेंगे एक हजार करोड़ रुपए अगले तीन साल तक एक नया पांच हजार कैपेसिटी की फैसिलिटी चेन्नई में बनाने के लिए। पांच हजार कैपेसिटी मतलब यहाँ पर मैं जो ऑफिस के अंदर काम करने वाले लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ। छह लाख स्क्वायर फीट की ये फैसिलिटी होगी और जो जो खबरें इसके सबसे मिली है वहां पर ये पता चला है कि ये फैसिलिटी पूरी तरीके से ग्रीन एनर्जी पावर्ड होगी। यहाँ पर वो financial services, engineering, digital cloud, AI इनकी टीम्स को बिठाकर काम करेंगे और अप्रैल 2027 तक कंप्लीट करने का इन्होंने गोल रखा है। आज के आसपीटी सवाल के बारे में बात करें तो संदीप पूछता है, why India's whole infra fail during rainy season, doesn't we never think about rain while building things. तो देखो यार, जो एयरपोर्ट रोड्स वगैरह कोलैप्स हुई थे ना, उसके ऊपर तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना रहा हूँ। एट द सेम टाइम देखो ना, इंफ्रा को अभी दो तरह से देखना है। ये बात बिल्कुल भी नहीं है कि हमारे यहाँ पर डिजाइन बहुत ज़्यादा वर्ल्ड क्लास हो रहा है या फिर बाबू अफसर की यहाँ पे मिलीगत नहीं है, करप्शन नहीं होता है, प्लानिंग ठीक से नहीं होती, ये सब कुछ है, ये बात बहुत अच्छे से है। लेकिन एक और फैक्टर यहाँ पे ये भी एक बहुत बड़ा मैटर कर रहा है कि जो सिटीज एस्टिमेट कर ही नहीं सकती थी उस लेवल का जो है वेदर पैटर्न चेंज भी हो रहा है और ये दोनों तरफ से हो रहा है। पानी बारिश तो ज़्यादा हो ही रहा है। फॉर एग्जाम्पल दिल्ली में पिछले कुछ दिनों में जब पानी भरा था दो सौ एम एम बारिश एक दिन में हो गई थी, पिछले अठासी साल में नहीं हुई है दो सौ एम एम एक दिन के अंदर, और फ्रीक्वेंसी बढ़ते जा रही है कि हर सीजन में चार पांच ऐसे दिन आ रहे हैं। अब भी फॉर एग्जाम्पल मुंबई जैसे शहर को ले तो यहाँ पर बहुत कॉमन बात है कि दिन में एक सौ बीस, एक सौ तीस, दो सौ एम एम बारिश हो जाए। छब्बीस जुलाई के फ्लड्स के टाइम पे नौ सौ एम एम बारिश हो गई थी और हर साल ऐसे सीजन के अंदर एक दो दिन आ जाते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है। लेकिन इसकी वजह से मुंबई का इंफ्रा बहुत डेवलप्ड है। लोग बोलते तो है कि मुंबई पानी में डूब जाती है, अगर आप क्लोजली ऑब्जर्व करो पिछले स्पेशली सात आठ साल से तो मुंबई में मेजर फ्लडिंग हुई नहीं है। हालांकि वो रेनफॉल ने रिकॉर्ड्स तोड़े हैं क्योंकि मुंबई का ड्रेनेज जो है वो उतनी तरीके से अब डेवलप हो गया है। इनफैक्ट अगर आप मुंबई में रहते हो तो पिछले कुछ सालों से आपको हर जगह पर फ्लडिंग का काम भी होते हुए नजर आता होगा। लेकिन दिल्ली, बेंगलुरु, चेन्नई ये चीजें जो है फ्लडिंग के हिसाब से डेवलप नहीं है। इनफैक्ट मैं खुद गांधीनगर में ये देख चुका हूँ कि बहुत सुंदर सुंदर रास्ते प्लान सिटी के अंदर ड्रेनेज के बिना बनाए गए थे क्योंकि वहां पे उतनी बारिश होती ही नहीं है कि सिस्टम ओवरवेलम हो जाए। और जो करेंटली डिजाइन स्टैंडर्ड है बी I S India के, वहां पर रेन वाटर की जो क्वालिटी टेस्टिंग वगैरह होती है या कहे तो एक हिस्टोरिकल डेटा देखा जाता है किसी चीज को डिजाइन करने के पहले, वो पिछले डेटा पर होता है, पिछला पचास साल, पिछले सौ साल। अगर उतने पचास साठ साल में ऐसे बार बार इवेंट्स आने का मेंशन ही नहीं है तो डिजाइन होगा नहीं उसके हिसाब से। मैं यहाँ पे गली के रोड्स की बात नहीं कर रहा हूँ, वो कभी भी हमारे जब तक बाबू अफसर है, जब तक इंजीनियरिंग ठीक से नहीं है, जब तक करप्शन है, तब तक ठीक नहीं होंगे। लेकिन जो बड़े प्रोजेक्ट्स है, हाईवेज हो गए, रेलवे लाइन्स हो गई, एयरपोर्ट्स हो गए, इनके डिजाइन स्टैंडर्ड्स में भी मल्टीपल लेवल पे चेंजेस करने की जरूरत है क्योंकि वेदर पैटर्न्स बहुत ही ज्यादा ड्रास्टिकली चेंज हो रहे हैं दुनिया भर के अंदर और उसको ओवरवेलम करना भी बहुत आसान हो गया है। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सवाल है आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो।
बाकी कोई न्यूज़ सबमिट करने के लिए है तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। बाकी मैं हूँ आकाश भावसार, आप देख रहे हैं Infranews और मिलेंगे अगले वीडियो में।